पाठ 19 बनाते जाओ के दूसरे भाग में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, पिछले भाग में हमने ईंट कैसे बनती है उसकी सारी प्रक्रियाओं को बहुत ही अच्छी तरह से जाना था। इस भाग में हम विभिन्न प्रकार के पुल यानी ब्रिजों के बारे में पढ़ेंगे।
बच्चों, पुल सेतु जिसे हम ब्रिज भी कहते हैं, एक प्रकार का ढांचा है जो नदी, पहाड़, घाटी आदि अवरोध को पार करने के लिए बनाया जाता है।
पाठ में आगे बढ़ें। अब बच्चे लकड़ी के पटरे से बने पुल के सहारे नदी पार कर घर आ गए। पुल पार करते हुए संतोषी अपने दोस्तों को बता रही थी कि जब गर्मी की छुट्टियों में वह अपने चाचा जी के घर गई थी, तब उसने वहाँ कई तरह के पुल को देखा। वहाँ कुछ पुल सीमेंट गीटी के बने थे तो कुछ पुल लोहे के। तभी शीला बोल उठी, उसके गांव में नदी को पार करने के लिए बांस और रस्सी का बना हुआ पुल है।
बच्चों, आपके लिए एक प्रश्न है, क्या आप जब स्कूल आते हो तो रास्ते में कोई पुल पड़ता है? यदि हाँ, तो उस पुल को बनाने के लिए किन सामग्रियों का उपयोग हुआ है, यह अवलोकन करके पता करना है।
तो स्कूल आते समय अगर आपने कोई पुल देखा है तो आपको लिखना है कि हाँ, हमने पुल देखा है। वह पुल हो सकता है लकड़ी और रस्सियों से बना हुआ होगा या बांस से बना हुआ होगा। हो सकता है कि वह पुल कंक्रीट, ईंट और स्टील रॉड या लोहे की रॉड से बना हुआ हो। एक और प्रश्न है जिसमें पूछा गया है कि आपने कितने प्रकार के पुलों को देखा है और कहाँ। आपको उन पुलों के नाम लिखने हैं।
आइए अब हम अपने देश के कुछ प्रमुख ब्रिज या पुल की बात करें। पहला हम बात करना चाहते हैं, चर्चा करेंगे हम पटना में एक महात्मा गांधी सेतु या ब्रिज है और यह गंगा नदी के ऊपर बनी हुई है। इस प्रकार के ब्रिज को बीम ब्रिज कहते हैं क्योंकि यह जो बेस है इसका वो बीम के ऊपर खड़ी है। अब हम देखते हैं कलकत्ता के हावड़ा ब्रिज को, हावड़ा पुल जिसे रविंद्र सेतु भी कहते हैं। यह हुगली नदी के ऊपर बना हुआ है और इस तरह के ब्रिज को कैंटिलीवर सेतु कहते हैं। इसमें जो स्टील की रॉड होती है वह एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती है क्षैतिज रूप में। आइए अब हम उत्तराखंड में ऋषिकेश शहर में गंगा नदी के ऊपर बना हुआ लक्ष्मण झूला पुल यानी लक्ष्मण ब्रिज देखते हैं। यह पुल को सस्पेंशन ब्रिज या झूला पुल भी कहते हैं। पहले यह पुल लकड़ी एवं रस्सी से बने हुए थे, पर अब यह स्टील से बने हुए हैं।
बच्चों, महाराष्ट्र मुंबई में समुद्र के ऊपर एक ब्रिज बना हुआ है और इस ब्रिज को कहते हैं बांद्रा वर्ली समुद्र सेतु। चलिए अब हम पाठ में आगे बढ़ते हैं। घर पहुंचकर रोहित हाथ मुंह धोकर नाश्ता किया और पढ़ने बैठ गया, पर ध्यान पढ़ाई में तनिक न था। उसके दिमाग में नदी की बातें घूम रही थी और वह सिर्फ पन्ने पलट रहा था। रोहित की चाची उसे देख रही थी और बोली, क्या बात है बेटा, आज तुम्हारा ध्यान कहाँ है, उल्टी किताब पकड़े हुए हो? रोहित घबरा गया, बोला, कुछ नहीं चाची, आज सर ने पुल का मॉडल बनाने को कहा है। चाची जी ने कहा, बस इतनी सी बात, जाओ माचिस के खाली डिब्बे ले आओ, बांस की लकड़ी ले आओ, साथ में फेविकॉल ले आओ, दोनों मिलकर पुल का मॉडल बनाते हैं। अब आपको एक एक्टिविटी देते हैं जो आपको घर पर करना है। अपने घरों के बेकार पड़े वस्तुओं जैसे कि कूट, स्ट्रॉ, झाड़ू की स्टिक, रस्सी, बांस की लकड़ी या कोई भी लकड़ी से पुल का एक मॉडल बनाना है और उस मॉडल को बनाने के बाद आप अपने शिक्षक को दिखाएंगे। बच्चों, चलिए अब हम पाठ में दिए गए कुछ अभ्यास कार्य को करते हैं। सबसे पहला अभ्यास कार्य है आपको मिलान करना। इसमें एक और श्रमिक या कारीगर के नाम दिए गए हैं, जैसे बढ़ई, राजमिस्त्री, रेजा, मजदूर, बिजली मिस्त्री, प्लम्बर, और दूसरी ओर कार्य को लिखा गया है कि इनके द्वारा क्या कार्य किया जाता है। तो चलिए हम मिलान करते हैं। पहले है बढ़ई। बढ़ई क्या काम करता है? तो ये लकड़ी का काम करते हैं। राजमिस्त्री ईंट से दीवार बनाने का काम करते हैं। रेजा गारा ढोने का काम करते हैं। मजदूर सीमेंट एवं बालू से गारा तैयार करते हैं। बिजली मिस्त्री बिजली का काम करते हैं और प्लम्बर नल या पंप का काम करते हैं। तो बच्चों, आप अपने आसपास दैनिक जीवन में, स्कूल में या फिर घर पर इस तरह के कारीगर को या श्रमिकों को देखते होंगे। तो आप जब भी देखें तो आप उनके औजारों को आप भी अवलोकन करें और किस प्रकार ये कार्य करते हैं उसे समझें। ये अब हम अगला प्रश्न देखें। इस प्रश्न में आपको औजारों के चित्र दिए गए हैं। चित्र को देखकर नाम लिखना है। पहला चित्र क्या देख पाते हैं आप? जी हाँ, यह है कुदाल। दूसरा दूसरा चित्र अच्छे से देखिए, ध्यान से देखिए, यह किस चीज चित्र है, किस चीज का चित्र है? यह है साहुल। आप इसे राजमिस्त्री के पास देख सकते हैं। चलिए अब हम तीसरे चित्र को देखें। यह चित्र क्या है? यह है करनी। यह भी आप राजमिस्त्री के पास देखते होंगे।
इस औजार को कहीं आपने देखा है? ये भी एक करनी है, इसे आप कह सकते हैं बिलायती करनी। और ये भी ईंट बिछाने के वक्त इस समतल करने के लिए इस करनी का उपयोग किया जाता है।
अभ्यास में आपका अगला प्रश्न है, एक वर्ग पहेली। इस वर्ग पहेली से आपको औजारों के नाम ढूंढकर अपनी कॉपी में लिखने हैं। जैसा कि मैंने तीन औजारों के नाम ढूंढे हैं, आप हो सके तो और भी नाम ढूंढकर लिखें, जैसे कुदाल, साहुल और करनी। तो बच्चों, इस पाठ में हमने सीखा विभिन्न प्रकार के पुलों की बनावट एवं उनके लिए आवश्यक सामग्रियों के बारे में। पुल निर्माण या घर निर्माण में जुटे बढ़ई, राजमिस्त्री, रानी मिस्त्री, रेजा मजदूर, बिजली मिस्त्री, प्लम्बर आदि के क्या कार्य होते हैं और उनके औजारें कौन-कौन सी होती हैं। इसके बाद विस्तार पूर्वक हमने ईंट बनाने की विधि को भी जाना। आशा करती हूँ कि आपने यह पाठ अच्छी तरह से समझ लिया होगा और अब आप अपने दैनिक जीवन में, अपने आसपास, अपने वातावरण में विभिन्न प्रकार के पुलों का अवलोकन कर पाएंगे। साथ ही श्रमिक या जो कारीगर हैं उनके कार्य को भी देखकर समझ पाएंगे कि वे कार्य कैसे करते हैं। तो इतना ही, धन्यवाद।